मेरे परिवार जनो मद्द प्रदेश में जब से भाजपाक की डबल इंजीन सरकार बनी है तब से मद्द प्रदेश के विकास को नई उर्जा मिल रही है 2014 से पहले के 10-12 सालों में यहाँ बीजेपी की सरकार थी लेकिन दिल्ली में कॉंग्रेस की सरकार थी और कॉंग्रेस जब केंद्र में सत्ता में थी तब MP को सयोग देने की तो बात छोड़िये समर्थन करने की बात तो छोड़िये डगर डगर पर रुकावटे डाली जाती थी मुसिबते प्रदा की जाती थी काम में रोड़े अटकाए जाते थे मैं भी पहले गुजरात का मुख्यमंत्री था दिल्ली में कॉंग्रेस की सरकार थी कोई दिन ऐसा नहीं जाता था कि दिल्ली की कॉंग्रेस की सरकार हमें परेशान न करती हो काम में रुकावटे न डालती हो मद्य प्रदेश के साथ भी उस समय की दिल्ली की कॉंग्रेस सरकार का यही सोतेला व्यवार था और इसका प्रमान हमें चंबल छेत्रबे भी दिखता है आज एमपी में आप सभी कॉंग्रेस के बड़े नेताओं के बीच क्या चल रहा है वो देख रहे हैं इतना बड़ा चुनाव चल रहा है और वो कपड़े फाडने की कॉंपिटिशन में लगे हुई हैं एक दूसरे के कपड़े फाड़ो और एक दूसरे अपने चेले चपाटों को कहते हैं कि तुम उसके कपड़े भाड़ो वो कहता है तुम इसके कपड़े भाड़ो और यही दो चहरे हैं जिनोंने लंबे समय तक मद्द प्रदेश की कॉंग्रेस को चलाया है कॉंग्रेस की सरकारों को चलाया है अगर MP को बिमारू राज की बदनामी मिली तो इसके लिए ऐसे ही नेता जिम्मेदार है को मेरी बात साही है कि यर आप पुरा जोड़ से बताओ तो पता चले है मेरी बात सही है इनी लोगों ने बिमारू वनाय ना इनी लोगों ने बर्बात किया है तो इनको सजा मिलनी चाहिए आग निहीं मिलनी चाहिए सजा देने में जराबी कमी मत करना और तो चंबल की धर्ती है यहां तो सजा बड़ी पक्की होती है MPK 18-30 के नवजवान यह बात बली भाती समझ रहे हैं और इसलिए MPK हर नवजवान आज कह रहा है कॉंग्रेसी सरकानों ने हमारे माता पिता के लिए कुछ नहीं किया वो हमारा भविष्ट कैच्छे अच्छा बना सकते हैं मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस के नेताओं के लिए अपना और अपने परिवार का हीत ही सब कुछ है कॉंग्रेस अपने नेताओं के बच्चों को साफित करने के लिए चुनाव लड़ रही है उसे अपने बच्चों की कोई फिक्र है आपके बच्चों की फिक्र है ही नहीं वो अपनों में सही बहार आये तब आपकी चिंता करे ना और आपने देखा होगा गुम फिर करके तीन परिवार दिखते हैं एक दिल्ली वाला और दो यहां वाला यह तिकड़ी गुम रही है बस जम नेता अपने बारे में ही सोते रहेंगे तो MP का विकास कैसे संबव है यही कॉंग्रेस के नेताओं ने भुद्काल में भी किया है आज भी यही चल रहा है भाजपा के लिए गरीब मद्यंबर्ग दलीज पिछडे आदिवस्वासी परिवारों के बच्चों का भविश्च बनाना यही हमारे लिए सर्वो पर ही है आपका सपना ही आपका सपना ही मोदी का संकल्प है मैं इसी संकल्प को सिद्ध करने में मेहनत करने में कोई कमी नहीं रखता हूं परमात्मा ने जितने मुझे शक्ति दी है जितना मुझे समय दिया है हर पल आपके सपनों को साकार करने के लिए जुटा रहता हूं और आपके आशिरवाद से मुझे ताकत मिलती रहती है आज भी मैं मुरे ना मैं आपको अपने इमानदार प्रयास हो की वही गरंटी आपके सामने आकर के देने के लिए आया और आप भी जानते हैं कि मोदी की गरंटी यानि हर गरंटी पूरा होने की गरंटी जब कि अरया है